नमस्कार दोस्तों स्वाग और आप सभी का तिकिराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको उता हूंगा कि कैसे आप अपने अगर दोस्तों आपको भी क्रेशिंग का प्रॉब्लम आ रहा है दिवाइस पर तो दोस्तों उसको कैसे फिक्स कर सकते और क्यों क्रेश का इशू शूरू हो जाते दिवाइस पर तो वह आप आज इस वीडियो पर सब कुछ जान लिजी कर ठीक है क्रेश प्रॉब्लम कहा से क्रेश होते हैं कैसे करके उसको फिक्स कर सकते हैं तो दोस्तों अगर आपको जाना है सॉलूशन करने प्रॉब्लम को फिक्स करने तो वीडियो को शूरू से लेकर अंतर जरू देखें और दोस्तों वीडियो शूरू करने से पहले चैनल को सब्स सब्में का ऐस्प दोस्तों अप तरहा तरहा गी फराप्लेम आप वेबसाइट उसमें जाते तो तरह तरहा पर कुछ चीज़े। एसोत दाउनडाट करते हैं तो उनसे बहुत है आपके फोन पर लाइरस वगयरा आजाते हैं तो आप हमेशा दोस्तों एक चेक करें जब भी आप कुछ वेबसाइट पर जाते हैं कोई application आफ्र कोई चीज जुए डाँनलोड करने के कोशिश करते तो उनका साइट एक बर जरूद चेक करें तो उन जैसे crashing का issue शूरू हो जाते हैं और वह application जो भी है दोस्तों आप उसको uninstall कर दें ठीक है तो उनको हम कहते हैं bad applications यहीं ऐसा कोई भी application से device पर तो आप उनको जो है uninstall करें uninstall करने से दोस्तों आपका जो फोन है उसमें से improvement हो जाएगा ठीक है और आपके जो device है उसमें storage वगरा भी चेक कर लें यदि आपका storage काफी जा रहा यहाँ पर फूल हो चुका है consume हो चुका है तो आप storage वगरा को भी clear up जरू करें तो दोस्तों आपको करना क्या होगा आपको जाना है about phone पर storage पर जाना है और clear cache पर आपको क्लिक करके cache को clear कर देना है इससे आपको काफी सारा जो space है वह वापस मिल जाएगा ठीक है लेकिन इतना ही नहीं आपको यह भी चेक करना है कि आपकी device पर कितना storage बचा हुआ है तो आप उपर में देख सकते हैं ठीक है चेक करें आप जो है दोस्तों कुछ यहाँ पर applications, files वगरा को delete करें यादि आपका storage जोए काफी full हो चुका है उसके बाद आपका जो cache वगरा है उनको delete करें तो उन सब से दोस्तों आपका जो phone है उसमें problems वगरा fix हो जाएगा ठीक है तो आप यह सब करके देख सकते हैं सारे साथ दोस्तों यहाँ पर आपको crashing का problem हो रहाएं तो इसपेस वगरा को check करने साथ application को delete करने के सारी साथ आपको device software भी check करने तो आकर आपका device software अप्डेट खरना होगा क्यूंकि device software update करने से crashing का जितने भी तरह का problem होते हैं वह solve हो जाते हैं ठीक है तो बस आप यह सारे solution कर सकते crash problem को fix करने के लिए by any chance मान ले आपका जो problem है वो fix ही नहीं हो रहा है ठीक है अभी भी phone crash होते जा रहा है होते जा रहा है तो दोस्तों आपको factory reset कर देने अपने device को उसके लिए आप जाए about phone पर backup and reset पर click करें और नीचे जाके erase all data पर यानि की factory reset पर click करना है और अपने device को reset कर लेना है ठीक है यह करने के बाद दोस्तों आपका phone पूरा free हो जाएगा और आपका crash का issue भी fix हो जाएगा तो आज की इस वीडियो बढ़ो सब बस इतना ही इससे आपका जो problem है वह बिल्कुल solve होगा आप एक बार ट्राइज जरूर करके देखे इसके related कोई भी problem कोई भी issue है तो आप हमें बता सकते comment section पर भी thanks for watching